ओके, आज की इस video par main aapko dikhane वाला हूँ online photo editing आप कैसे कर सकते हो एंड मैं प्रोफेशनल cb photo editing के बारे में बात कर रहा हूँ। तो बिना टाइम वेस्ट के ट्यूटोरियल को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ऑनलाइन फ़ोटो एडिट करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल को ओपन करना है एंड यहाँ पे आपको सर्च कर देना है रिमूव बीजी, ठीक है। रिमूव बीजी आपको सर्च करोगे देन आपके सामने ये वेबसाइट आ जाएगा। सिंपली से इसके ऊपर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ आप देख सकते हो जस्ट ये ओपन हो चुका है, ठीक है। अब इसमें online photo editing करने के लिए आपको अपलोड इमेज के ऊपर क्लिक करना होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना। देन उसके बाद आपको अपनी फ़ोटो को सेलेक्ट करना है, तो आप यहाँ ब्राउज के ऊपर सिंपली से क्लिक करना, देन आपके डिवाइस का ये ऑप्शन खुल जाएगा, कुछ फाइल से खुल जाएंगे। आप यहाँ थ्री लाइन्स के ऊपर क्लिक करके इमेजेस के ऊपर जा सकते हो, ठीक है। देन आपके डिवाइस में जितने भी फोल्डर में इमेजेस होंगे वो सारे फोल्डर यहाँ शो हो जाएगा। तो हम इस वाले फोल्डर को सेलेक्ट करते एंड इस वाले फोटो को सेलेक्ट करते, देन आप यहाँ देख सकते हो हमारी फ़ोटो ऐड हो चुकी। अब उसके बाद इसका बैकग्राउंड ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगा, जो कि हमें cb photo editing के लिए करना पड़ता है। यहाँ ऑटोमेटिक हो जा रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले ये काम हमारा हो चुका। अब उसके बाद आपको एडिट के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। एडिट के ऊपर आपको क्लिक करना, देन आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। cb photo editing के लिए यहाँ पे आपको बैकग्राउंड में सीबी बैकग्राउंड ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। आपको यहाँ पे और भी ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, जैसे कि अगर आप अपना बैकग्राउंड को ब्लर करना चाहते हो तो वो भी यहाँ से किया जा सकता है, चेंज ये सब वाला भी। बट अभी हम cb photo editing पे इंटरेस्टेड हैं, तो यहाँ पे अपलोड बैकग्राउंड के ऊपर क्लिक करेंगे और एक सीबी बैकग्राउंड को ऐड करेंगे, ठीक है। तो ब्राउज के ऊपर फिर से हम क्लिक करते एंड इस वाले बैकग्राउंड को यूज़ करते, काफ़ी सही लग रहा है, ठीक है। तो आप ये बैकग्राउंड हमारे डिस्क्रिप्शन से गेन कर सकते हो, वहाँ पे दिया हुआ है। जस्ट ब्लर स्ट्रेंथ जो यहाँ पे है उसे आप ये थोड़ा सा रख सकते हो या फिर बिल्कुल भी नहीं रख सकते हो, मीन्स नॉर्मल रहने देना, ठीक है। ब्लर को नॉर्मल रहने देते और यहाँ पे बैकग्राउंड ऐड हो गया। तो आप देख सकते हो यहाँ पे दो काम हमारे हो चुके हैं, एक बैकग्राउंड रिमूव करना और बैकग्राउंड में सीबी बैकग्राउंड ऐड करना, ठीक है। ये दो काम हमारे हो गए। अब उसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करके इसे अपने डिवाइस में जस्ट सेव कर लेंगे, ओके। ये हमारे डिवाइस में सेव हो गया। देन उसके बाद हमें ओपन करना है snapseed. तो snapseed को ओपन कर लेंगे और प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करके जस्ट अपनी फ़ोटो को अभी हमें कर लेना है सेलेक्ट। फ़ोटो सेलेक्ट हो गया। अब उसके बाद अपने फेस को हमें करना है गोरा और स्मूथ। तो गोरा करने के लिए आपको टूल्स के ऊपर जाना एंड यहाँ पे आपको सिलेक्टिव का एक टूल मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना, देन अपने फेस को सेलेक्ट करना और यहाँ से जस्ट आप ब्राइटनेस को थोड़ा सा इंक्रीज करना, ठीक है। इसी के ऊपर आप क्लिक करोगे तो यहाँ काफ़ी सारे टूल्स मिलते हैं ये सब। तो आपको सिर्फ ब्राइटनेस को थोड़ा सा इंक्रीज करना है। देन आप यहाँ देख सकते हो आपका जो फेस है वो गोरा हो जा रहा है, ठीक है। उसी तरीके से आप इसमें काफ़ी सारे ऑप्शंस होते हैं। सेचुरेशन को जस्ट थोड़ा सा आप यहाँ कम कर देना, देन ब्राइटनेस को ज़्यादा कर देंगे।
आप यहाँ देख सकते हो ये हमारा बिफोर और ये आफ्टर गोरा हो चुका है। अब उसके बाद सिंपली सा डन कर देंगे तो फेस हमारे गोरे हो चुका है, बैकग्राउंड ये सब हो गया। अब उसके बाद बचता है तो फेस को स्मूथ करना। तो फेस को स्मूथ करना भी बहुत ही ईजी होगा। जस्ट आपको टूल्स के ऊपर जाना एंड यहाँ पे आपको ग्लैमर ग्लो का एक ऑप्शन मिलता है, ठीक है। आप इसके ऊपर जा सकते हो, इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो फर्स्ट सेकंड थर्ड बहुत सारे यहाँ पे मिल जाते हैं। आप देख लेना किसमें आपको अच्छा स्मूथ मिल रहा है। जैसे कि ये थर्ड वाले की बात की जाए तो यहाँ देख सकते हो फेस हमारा काफ़ी अच्छा सा स्मूथ हो जा रहा है। जस्ट ग्लो को यहाँ कम कर देते हैं एंड इसमें जो हमें यहाँ पे सेचुरेशन मिला इसे थोड़ा इंक्रीज कर देंगे, वार्म को थोड़ा डिक्रीज कर देंगे। ग्लो को इतना रखने से आप देख सकते हो बिल्कुल परफेक्ट हमारा फेस जो है वह स्मूथ हो चुका है और फोटो हमारी ऑलमोस्ट एडिट हो चुकी है, ठीक है। अब उसके बाद हम इसे डन करेंगे तो आप ये देख पाओगे कि हमारी जो सीबी Photo Editing है वो कम्प्लीटली यहाँ पे हो चुका है। अगर आप चाहो तो इसमें और भी एडिशनल एडिटिंग कर सकते हो, जैसे कि स्टाइल में आप जाओगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट टाइप का स्टाइल मिलेगा। स्मूथ आप यहाँ से भी ऐड कर सकते थे, जैसे कि ये स्मूथ वाला है, और भी आपको यहाँ पे अलग अलग स्टाइल्स मिलते, जैसे कि ये पॉप वाला जो कि देखने में अच्छा लग रहा है, आप इसे यूज़ कर सकते हो, या फिर ये भी है। काफ़ी सारे आपको यहाँ पे और मिलते हैं। तो इनसे क्या है ना कि आप कलर्स को सही कर सकते हो, ठीक है। तो देख लेना, कोई अगर पसंद आता है तो आप उसे यूज़ कर सकते हो। अदरवाइज टूल वाले ऑप्शन के ऊपर आपको आना है एंड ट्यून इमेज के ऊपर आपको क्लिक करना है और ओवरऑल फोटो को यहाँ एडिट करना है, ठीक है। तो इसे जस्ट हम जैसे यहाँ स्क्रॉल करते हैं तो आप देख सकते हो काफ़ी सारे टूल्स मिलते हैं। ब्राइटनेस को हम थोड़ा सा इंक्रीज़ करेंगे एंड उसके बाद कॉन्ट्रास्ट को भी इंक्रीज़ कर देना, देन सेचुरेशन को इंक्रीज़ कर देते हैं, काफ़ी बढ़िया लग रहा है। और उसके बाद जस्ट यहाँ ये सब टूल्स मिलता है, वार्म को आप सिर्फ डिक्रीज़ कर देना। देन आप देख सकते हो बिल्कुल परफेक्टली हमारे यहाँ पे सीबी Photo Editing हो चुका है। अब डन करेंगे और उसके बाद डिवाइस में सेव करना है तो एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करके जस्ट सेव के ऊपर क्लिक कर देंगे और आप यहाँ देख सकते हो हमारी जो सीबी Photo Editing है वो हो चुकी है। तो इस तरीके से करके हम इसे कर सकते हैं। आई होप आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में।